आज फिर से अमावस की काली अंधेरी रात थी, जो पूरे तरीके से अंधेरे में डूबी हुई थी। आज फिर से मैं अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा पाप करने के लिए जा रहा था। इस काली अंधेरी रात में जोरों से बारिश हो रही थी। आज तक मैंने अपनी जिंदगी में लगभग 103 लड़कियों की इज्जत से खेला था। इस अंधेरी तूफान बारिश होती हुई रात में मैं अपनी गाड़ी में बैठा और अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहा था कि अचानक ही मेरी गाड़ी के सामने एक लड़की आ गई। मैंने जैसे तैसे फटाफट से ब्रेक लगाया और गाड़ी से बाहर निकल कर आया। एक बार को तो मुझे लगा कि शायद वो लड़की मेरी गाड़ी के नीचे आ गई है। बाहर निकलकर देखा तो वो लड़की बहुत ज्यादा रो रही थी और रोते हुए मेरे पास आई। उस रात वो सफेद रंग के कपड़ों में लिपटी हुई थी। बारिश बहुत ज्यादा तेज थी, जिसकी वजह से वो शायद पैदल नहीं जा सकती थी और उसने मुझसे मदद मांगी। वो मुझसे कह रही थी कि मैं उसको उसके घर तक छोड़ दूं। आगे वो कहने लगी कि मैं एक विधवा हूं और मेरा बच्चा मेरा इंतजार कर रहा है। उसकी बातों को सुनकर मुझे बेहद हैरत हुई। वो तो बिल्कुल भी बच्चे की मां लग ही नहीं रही थी। सही बताऊं तो मुझे तो वो शादीशुदा भी नहीं लग रही थी। हद से ज्यादा खूबसूरत थी। मैं तो अपनी नजरों से ही उससे हटा नहीं पा रहा था। पूरी तरह से उसके कपड़े भीग गए थे। उसके भीगे हुए बदन को देखकर मेरी नीयत आज फिर बिगड़ गई। मैंने उसे अपनी साथ गाड़ी में बैठने को कहा। कुछ ही देर में हम मेरे घर तक पहुंच गए। अपने घर पहुंचते ही मैंने गाड़ी रोकी और उसे अपने घर में चलने को कहा। वो मना करने लगी। मैंने उसे आगे कहा कि मेरी गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो गया है, इतनी आगे तक नहीं जा पाएंगे। ऊपर से इतनी ज्यादा बारिश हो रही है कि अगर कहीं फंस गए तो मैकेनिक भी नहीं मिलेगा। वो आगे कहने लगी कि ठीक है, मैं कुछ देर यहाँ पर रुक जाती हूँ। वो लड़की तो आज मुझे किसी भगवान से कम नहीं समझ रही थी कि मैंने उसकी इतनी अंधेरी रात में मदद की, लेकिन यहाँ मेरे मन में तो कुछ और ही चल रहा था। जैसे ही वो मेरे घर में दाखिल हुई, मैंने उसे पकड़ लिया। वो मुझसे अपने आप को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी और उसके बाद मुझे कुछ याद नहीं। सीधा मेरी नींद सुबह ही खुली। मुझे बहुत जोरों से चक्कर आ रहे थे। रात को मैं एक पाप और कर चुका था। सुबह जब मैं सोकर उठा तो अपनी डायरी को खोलने के लिए जा रहा था। दरअसल ये एक ऐसी डायरी थी जिसमें मैं अपने पाप और जुर्म को लिखता था। मैं बहुत बड़ा पापी इंसान था। आप लोग सोच रहे होंगे कैसा आदमी है, क्या बोले जा रहा है, लेकिन ये बात सच है। मुझे इसमें कोई शर्म नहीं कि मैं एक पापी हूं। आज भी रात के किए हुए पाप को मुझे अपनी डायरी में लिखना था। जैसे ही अपनी डायरी के पास गया तो वहां का मंजर ऐसा था कि मेरे पैरों के नीचे से जमीन निकल गई। इस समय मेरी नजर डायरी से हटकर उस लड़की पर चली गई जिसे मैं कल रात को लेकर आया था।
उस लड़की को देखकर तो मेरे मानो होश ही उड़ गए हों। उसकी हालत देखकर मेरा दिल तो जैसे फटने को था। मैंने उस लड़की से जाकर बात की और उससे सारी हकीकत जानने की कोशिश की। उसके बाद उसने अपनी ज़िंदगी की जो सच्चाई मुझे कही, वो कहानी मुझे मेरी पुरानी दुनिया में ले गई थी। क्योंकि उसकी कहानी भी ऐसी थी जैसी मेरी थी। बहुत दुख दर्द सहा था मैंने। उसकी कहानी सुनते हुए अपने ही दर्द में मैं खो गया था। ये बात तब की है जब मेरी उम्र लगभग बीस साल हुआ करती थी। आज से लगभग दस साल पहले की बात होगी ये। उस समय मैं बहुत संस्कारी और अच्छा लड़का था। कॉलेज का छात्र था। बीकॉम की डिग्री हासिल भी कर चुका था। हर रोज सुबह उठने के साथ ही सबसे पहले भगवान की भक्ति में लग जाया करता था। बुरे कामों से तो मानो मेरा कोई वास्ता ही नहीं था। मैं बहुत अच्छा लड़का और एक नेक दिल इंसान था। मेरे मम्मी और पापा ने मुझे दुनिया भर की सहूलियत दी थी। ऐसी कोई खुशी नहीं थी जो उन्होंने मुझे नहीं दी थी। उसके बावजूद मैंने कभी इन सब चीज़ों पर घमंड नहीं किया। मुझमें बहुत ज़्यादा सब्र और विनम्रता थी। मैंने कभी किसी का हक नहीं मारा था और ना ही कभी किसी को जानबूझकर किसी तरीके की कोई तकलीफ़ पहुंचाई थी। लगभग बीस साल का था मैं उस समय। इसके बाद मेरी ज़िंदगी पूरी तरह से पलट गई। मानो जैसे मेरे ऊपर गमों का पहाड़ ही टूट गया हो। उस एक घटना की वजह से मैं पूरी तरह से बदल गया। एक दिन में ऐसे ही बैठा हुआ था कि मुझे एक अनजान नंबर से फ़ोन आया। सामने से आदमी ने कहा कि तुम्हारे मम्मी पापा का एक्सीडेंट हो गया है। ये खबर सुनते ही मानो मेरे तो बस हाथ पाँव कांपने लगे थे। मेरी आँखों के सामने घना काला अंधेरा छा गया था। भागा भागा मैं अस्पताल पहुँचा तो डॉक्टर ने बताया कि मेरे पापा और माँ की हालत बहुत नाजुक है। ये खबर सुनते ही मेरे हाथ पैर फूल गए। भगवान के अलावा मेरे पास कोई रास्ता भी तो नहीं था। भगवान में मेरी बहुत आस्था थी। मैं हॉस्पिटल के पास के ही मंदिर में गया और वहाँ फूट फूट कर रोने लगा। भगवान से प्रार्थना की कि वो मेरे माँ और पापा की ज़िंदगी बख्श दें। काफ़ी दिनों तक मेरे मम्मी पापा अस्पताल में ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ते रहे और मैं लगातार उनकी सलामती की प्रार्थना करता रहा। मुझे यकीन था कि मैंने अपने जीवन में भगवान की जितनी पूजा अर्चना की है, वो मुझे उसका फल ज़रूर देंगे। कम से कम उन दोनों में से किसी एक को तो वो बचा ही लेंगे। उस समय मैं भगवान को अपने किए हुए हर अच्छे कर्म की कसम दे रहा था। मैंने उन्हें कहा था कि वो मेरे माँ पापा की ज़िंदगी बख्श दे। रो रो के उनसे भीख मांगी थी मैंने, उनकी ज़िंदगी के लिए। लेकिन मेरी प्रार्थना अस्वीकार हो गई। मेरे मम्मी पापा दोनों का देहांत हो गया। ये खबर मेरे ऊपर किसी पहाड़ की तरह गिर गई थी। मेरी हालत बहुत खराब हो गई थी, किसी भी तरह की सोच बनाने के लिए और तजुर्बे को पाने के लिए। इंसान को सिर्फ़ एक पल की ही ज़रूरत होती है। वो एक पल यही था। हमारी ज़िंदगी का एक कमज़ोर सा लम्हा हमें हमारी ज़िंदगी के उसूलों से हटा देता है। मेरे मम्मी पापा की मौत की खबर मुझे सही नहीं जा रही थी।
और यह वही समय था जो बहुत कमज़ोर था मेरे लिए, जिसने मुझे एक ही पल में सही रास्ते से गलत रास्ते पर लाकर खड़ा कर दिया था। बहुत समय तक मैंने अपने आप को पूरी दुनिया से दूर एक कमरे में बंद कर लिया था। ना मैंने काफ़ी महीने तक किसी से बात की और ना ही अपने घर से बाहर निकला। कुछ समय बाद जब होश आया तो दुनिया की तरफ़ वापस मुड़ा था मैं। मुझे पता चला कि मेरे पापा की कंपनी तो पूरी तरीके से डूब गई है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं इस परेशानी से खुद को किस तरीके से निकालूं। मम्मी और पापा का इतना बड़ा गम था कि मैं आज तक भी अपने आप को संभाल नहीं पाया था। मेरे लिए तो खुद को संभालना ही मुश्किल हो रहा था तो उनकी कंपनी को मैं क्या ही संभालता। मेरी बचपन से ही एक आदत थी कि मैं हमेशा हर पुण्य को डायरी में लिख लिया करता था। चाहे वो मैंने किसी की मदद की हो, किसी भी बूढ़ों को सम्मान दिया हो या कोई भी दूसरा अच्छा काम किया हो, मैं हमेशा उसे अपनी डायरी में लिख लिया करता था। हमेशा यही सोचता था कि आज मैंने ये अच्छाई का काम किया है तो भगवान मुझसे बहुत खुश होंगे। उनको खुश करने में ही तो पूरी ज़िंदगी लगा रहा था मैं। एक बार फिर मैंने खुद को संभाला और भगवान की तरफ़ अपना मन लगाने की कोशिश की। फिर से उनसे प्रार्थना करने की कोशिश की। पापा का तो सारा काम ठप हो ही चुका था। आप सभी को अगर मैं सही बताऊँ तो मुझे उस कारोबार से किसी तरीके का कोई लालच नहीं था। लेकिन उस कारोबार को मैं सिर्फ़ इसलिए बचाना चाहता था क्योंकि मेरे पापा की वो आखिरी निशानी थी। उन्होंने बहुत मेहनत करके इस कारोबार को खड़ा किया था और मैं उनकी मेहनत को इस तरीके से खत्म होते नहीं देखना चाहता था। मेरे पापा की ये आखिरी निशानी जो थी, मेरी डायरी में लगभग बहुत सारे अच्छे काम दर्ज थे, जिसको मैं कभी गिन भी नहीं पाया था। आज भी जब मैं घर गया तो मैंने अपनी डायरी को उठाया और उसके एक एक पन्ने को पलटना शुरू किया। जैसे जैसे मैं पन्ने पलट रहा था, उस डायरी में लगभग हज़ारों से भी ज़्यादा अच्छे काम लिखे हुए थे। मैंने अपने भगवान से कितनी ही बार माथा टेक कर, रो रो कर उस दिन प्रार्थना की थी कि मेरे हुए, मेरे किए हुए इतने अच्छे कामों का सिर्फ़ एक फल दे दो, मेरे मम्मी और पापा को बचा लो। लेकिन भगवान से वो भी नहीं हुआ। मैंने उनसे कहा था कि वो मुझे इन सब मुश्किलों से निकाल दे। मैंने ईश्वर से कहा कि मेरे पापा को उन्होंने नहीं बचाया तो कम से कम उनकी आखिरी निशानी बचाने में मेरी मदद करे। दिन रात मैं डायरी को देखता रहता और रोता रहता था। हर रोज भगवान के आगे जाकर प्रार्थना करता था। खूब मेहनत कर रहा था उस कारोबार को बचाने के लिए। मुझे उम्मीद थी कि इस बार भगवान मेरी प्रार्थना ज़रूर सुनेंगे और मुझे इस मुश्किल घड़ी से निकाल लेंगे। लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। एक के बाद एक उन्होंने मुझसे सब कुछ छीन लिया था। एक लड़की थी जिसको मैं बहुत प्यार करता था। लेकिन उसको जैसे ही पता चला कि मेरे पापा का कारोबार खत्म हो गया है, वो भी मुझे अकेला छोड़कर चली गई। वो तो मुझसे भी ज़्यादा पैसे वाले घर से थी। शायद एक गरीब के साथ अब नहीं रहना चाहती थी। पर मैंने उसे सच्चा प्यार किया था। मैं उसके बिना नहीं रह सकता था।
मैं हर रोज बहुत रोता था। भगवान से प्रार्थना करता था कि वो वापस मेरी ज़िंदगी में आ जाए, लेकिन ऐसा भी कुछ नहीं हुआ। उसने शादी कर ली और उसके बाद वो विदेश चली गई। मैंने उसके बावजूद उसको अपनी ज़िंदगी में लाने के लिए बहुत कोशिशें की, बहुत प्रार्थनाएँ की, लेकिन मेरी प्रार्थना यहाँ भी स्वीकार नहीं हुई। भगवान ने तो मुझसे एक के बाद एक सब कुछ छीन ही लिया था। पहले मेरे मम्मी पापा को, फिर मेरे पापा की आखिरी निशानी और उसके बाद मेरा प्यार भी। अब मुझे बहुत मायूसी होती थी। अब मैं जीना नहीं चाहता था। अपनी ज़िंदगी से मुझे नफरत सी होने लगी थी। धीरे धीरे मैंने भगवान से भी दूरी बना ली। अब मुझे समझ आ गया था कि मैं उनसे कुछ भी मांगूँगा, वो मुझे नहीं देंगे। उन्होंने तो उल्टा मेरी पूरी ज़िंदगी ही खराब कर दी। कुछ नहीं छोड़ा उन्होंने मेरे पास। अब चाहे जो मर्ज़ी हो जाए, मैं कोई अच्छा काम नहीं करूँगा। और मैंने सोच लिया था कि अब मैं सारे काम सिर्फ़ बुरे करूँगा। ना जाने मुझे उस समय क्या हुआ था। मैं गलत रास्ते पर निकल गया। उस दिन मैंने एक डायरी और खरीदी जिसमें मैं अपने सारे पाप और जुर्म लिखा करता था। मेरे एक दोस्त मुझे ने मुझे बताया था कि अगर मैं बुरा काम करूँगा तो मैं इन सब परेशानियों से भी निकल जाऊँगा। वो मुझे कह रहा था, क्या तूने देखा नहीं? जो लोग छल कपट करते हैं, भगवान भी उन्हीं का साथ देता है। अक्सर जो लोग पैसे वाले होते हैं, वो किसी की इज़्ज़त करना नहीं जानते, पर लोग तभी भी उनके आगे पीछे घूमते हैं। भगवान भी ऐसे ही लोगों को भर भर के पैसा देता है। अच्छा कर्म करके किसी को क्या मिला है? पंडित भी कैसे ज़िंदगी जीता है तूने देखा ही है ना? वो तो अच्छा काम ही करते हैं, पर देखा है कभी किसी पंडित को अमीर? मैं भगवान से प्रार्थना कर करके थक चुका था तो पता नहीं क्यों, पर मुझे उसकी बातें आज सही लग रही थी। और मैंने सोच लिया था कि अब मेरे लिए बुरा काम ही सही होगा। अच्छा इंसान तो हमेशा फंसता ही चला जाता है। पहले मैंने छोटे मोटे गलत काम शुरू किए। आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन मैंने चोरियाँ भी कौन सा ऐसा खराब काम था जो मैंने नहीं किया? अब तो मेरी ज़िंदगी में पाप ही पाप भर चुका था। मैं अक्सर लड़कियों को अपनी ज़िंदगी में लाता और उनका इस्तेमाल करने के बाद उन्हें छोड़ दिया करता था। ऐसे ही करते करते मैंने ना जाने कितनी ही लड़कियों की इज़्ज़त को तार तार किया था। मुझे भी इस काम में इतना मज़ा आने लगा था कि मैं आपको क्या बताऊँ। भगवान को तो मैंने ना जाने कब का भुला दिया था। और ये बात भी सच थी कि मैं दिन ब दिन तरक्की भी कर रहा था। कामयाबी मेरे कदम चूम रही थी। मैंने बहुत लड़कियों को फंसाया हुआ था। हर रात मैं गाड़ी लेकर बाहर निकलता था तो कोई ना कोई लड़की मुझे मिल ही जाती थी। मेरा हमेशा का काम था कि उसकी इज़्ज़त से खेलना। मुझे कभी भी इस बात पर किसी तरीके का कोई अफसोस नहीं होता था। वो लड़कियाँ भी मेरे पैसे देखकर अपनी मर्ज़ी से मेरे साथ रिश्ता कायम करती। पर इन्हीं में से एक लड़की ऐसी थी जिसको मैं फंसाना चाहता था, पर मेरे लिए ये बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। और ना जाने क्यों, मेरा दिल भी इस लड़की पर आ गया था। एक जिद सी आ गई थी मेरे अंदर उसे पाने की। मुझे उस लड़की में अपनी परछाई सी दिखने लगी थी। मुझे यकीन था कि वो लड़की भी मेरी ही तरह है और इसी वजह से वो इस तरीके के कामों में है।
मैंने उसे कभी देखा नहीं था, बस उससे चैट होती थी। ना जाने क्यों मुझे यकीन हो गया था कि वो भी मेरा साथ देगी, लेकिन मेरी लाख कोशिशों के बाद भी वो लड़की मुझे नहीं मिल पाई। उसके अलावा मुझे बहुत लड़कियाँ मिली, जो इस तरीके के कामों में थी। आप तो जानते ही हैं, कुछ लड़कियाँ इस तरीके के काम अपनी मर्ज़ी से और कुछ ज़बरदस्ती की वजह से करती हैं। लेकिन मेरे पास पैसा इतना था कि शायद ही कोई लड़की ऐसी थी जो मुझे मना कर देती। तकरीबन बहुत लंबा समय इसी तरीके से गुजर गया। मुझे पता ही नहीं चला। कामयाब मैं बहुत ज़्यादा था, लेकिन क्योंकि अब मेरा ध्यान इस तरीके के कामों में ज़्यादा लग गया था तो अचानक से मेरी कंपनी के शेयर गिरे और मेरी कंपनी डूबने लगी। मैंने बहुत कोशिश की थी अपनी कंपनी को बचाने की और उसे फिर से खड़ा करने की, पर इस बार मेरी सारी कोशिशें नाकाम रही। मैं बुरे कामों में इस कदर गिर चुका था कि अब वापसी का रास्ता बहुत धुंधला दिख रहा था। तभी मुझे मेरी एक दोस्त ने हौसला दिया और वो कहने लगी कि मुझे वापस वो सब चीज़ मिल जाएगी, मैं कोशिश करूँ। लेकिन लाख कोशिश के बाद भी मेरी कंपनी मुझे नहीं मिल पाई। मैं उसे वापस पहले जैसा खड़ा नहीं कर पाया। उस रात भी जब मैंने उस विधवा लड़की को फंसाया था तो वो मेरे लिए ऐसी ही रात थी जब मैं बहुत कमज़ोर हो गया था। मेरा कारोबार खत्म हो गया था। कुछ पल के सुकून के लिए ही मैं उस लड़की को अपने घर लेकर आया था। उसका इस्तेमाल करना चाहता था मैं। ईश्वर से तो मैंने अपना रिश्ता कब का तोड़ दिया था। प्यार भी मुझे मेरा छोड़कर कब का जा चुका था। तभी तो मैंने ये रास्ता अपनाया था ना। आज मैं इस गंदे कामों के दलदल में इस तरीके से फंस चुका था कि अगर कोई मुझे चाहता वो तब भी मुझे नहीं निकाल सकता था। पर आज जो हकीकत मेरे सामने खुली उससे मैं हैरान रह गया था। लेकिन उस विधवा लड़की ने सारी हकीकत मेरे सामने खोल दी थी। वो मेरे सामने ही थी। मेरी डायरी जिसमें मैं अपने सारे पापों को लिखा करता था, वो डायरी जल चुकी थी। टेबल पर उसकी बस राख पड़ी थी। जबकि रात को जब मैं आया था तो मुझे बहुत अच्छे से याद है कि वो डायरी बिल्कुल ठीक थी, लेकिन सुबह मुझे सिर्फ़ उसकी राख मिली। मैं बहुत हैरान हो गया था, ये कैसे जल गई? जब मैंने उस लड़की से पूछा तो उसने मुझे बताया कि उसी ने उस डायरी को जला दिया है। मुझे समझ नहीं आया कि वो ऐसा क्यों करेगी, क्यों जलाएगी वो उसे। जब मैंने उसे सच जानने की कोशिश की तो वो मुझे कहने लगी कि वो वही लड़की है जिससे मैं फ़ोन पर चैटिंग किया करता था और जिसको मैं हर हाल में हासिल करना चाहता था। आगे वो कहने लगी कि मैं वही हूँ जिससे तुम अपने दिल की सारी बातें कर लिया करते थे। तुमने मुझे देखा तो नहीं तो तुम मुझे पहचान भी नहीं पाए। ये वही लड़की थी जिसको मैं मिलना चाहता था। उसकी बातों को सुनकर मुझे गहरा झटका लगा था, क्योंकि मैंने उसको फंसाने के लिए बहुत कोशिश की थी, पर वो मेरे जाल में नहीं फंसी। आज अचानक से वो कैसे मेरे सामने आकर खड़ी हो गई?
उसे मेरे बारे में कैसे पता चला? वो कहने लगी, मैंने तुम्हारी अच्छाई वाली और बुराई वाली दोनों डायरियां देखी। मैं जानती हूं कि तुम भगवान से बहुत ज्यादा नाराज थे। मैं भी उन्हीं में से एक हूं। मैं भी उनसे बहुत ज्यादा खफा थी और मैंने सोच लिया था कि मैं उन्हें कभी नहीं मानूंगी। उनकी बातों को सुनकर मुझे एक और झटका लगा, क्योंकि वो तो बिल्कुल मेरी जैसी ही बातें कर रही थी। मैंने उसे अपनी जिंदगी की जितनी भी बातें की थी, मुझे उम्मीद थी कि वो किसी के सामने कुछ नहीं कहेगी। मैंने उससे पूछा कि जब तुम मेरे बारे में सब कुछ जानती ही हो, मैं कौन हूं, तो तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हें डर नहीं लगा कि मैं तुम्हारे साथ कुछ गलत कर दूंगा? और कल रात को मैंने कर भी दिया। वो मुझे कहने लगी कि मेरा मकसद कुछ और ही था। मैं भी तुम्हारी तरह ही एक बागी लड़की हूँ। जिस तरीके से तुमने अपने मम्मी पापा और अपने प्यार में भगवान को छोड़ दिया और गंदे कामों की तरफ आ गए, मैंने भी अपने पति के प्यार में भगवान को छोड़ दिया और इस रास्ते को अपना लिया था। जिस तरह तुमने अपने माँ बाप की जिंदगी के लिए भगवान से प्रार्थना की थी, उम्मीदें बांधी थी, मैंने भी अपनी पति की जिंदगी के लिए उनसे ऐसी ही उम्मीदें बांधी थी। तब मेरी नई नई शादी हुई थी, मेरे पेट में मेरा बच्चा था, लेकिन अचानक से मेरे पति बहुत ज्यादा बीमार हो गए। हफ्ते भर से ज्यादा वो अस्पताल में रहे। मैं भगवान के आगे बहुत गिड़गिड़ाई थी, रोती रही कि वो मेरे पति की जिंदगी बख्श दें, लेकिन मेरा कोई आंसू काम नहीं आया और वो मुझे छोड़कर हमेशा के लिए चले गए। उनके जाने के बाद मैंने सोच लिया था कि मैं ईश्वर को नहीं मानूंगी। तुम्हारी और मेरी कहानी लगभग एक जैसी ही है। मैंने अपनी जिंदगी का काफी समय क्रिश्चियन बनकर ही गुजारा है। भगवान से तो मेरी आस्था ही टूट गई थी। उन्हें मैंने कब का छोड़ दिया था। उन्होंने मेरे पति को मुझसे छीना था। अपनी कहानी को बताते हुए वो जोर जोर से रो रही थी। मैं भी चुपचाप बैठकर उसकी कहानी को सुन रहा था। वो और मैं बिल्कुल एक जैसे लग रहे थे। उसके साथ भी वही सब हुआ था जो मेरे साथ हुआ था। वो कहने लगी कि मेरी तो भगवान से आस्था इस कदर टूट गई थी कि मैंने अपना धर्म ही छोड़ दिया था और मैं क्रिश्चियन बन गई थी। उसकी बातों को सुनकर मुझे एक गहरा झटका लगा था। मैं जानता था कि मैं बहुत बड़ा पापी हूं, पर मैंने कभी भी अपने धर्म को बदलने की कोशिश नहीं की। मुझे अपना धर्म बहुत प्यारा था, लेकिन उसकी बात सुनकर मुझे एक पल को उससे भी डर लगने लगा था। वो लड़की आगे कहने लगी कि मैंने सोचा कि भगवान ना सही, पर अगर मैं चर्च में जाऊंगी तो वहां से प्रार्थना करूंगी तो मेरी प्रार्थना जरूर पूरी होगी। मैंने हर वो काम किया जो क्रिश्चियन अपने भगवान को खुश करने के लिए करता है, और हैरत की बात तो ये है कि मेरी हर प्रार्थना स्वीकार भी हुई। उन्होंने मेरी हर प्रार्थना को पूरा किया। अपने पति को बचाने के लिए मैंने जिस ईश्वर से इतनी प्रार्थना की थी, वो ईश्वर मेरे मन से कब का निकल चुका था। अब मैं क्रिश्चियन बनकर ही खुश थी। अब मुझे एक ऐसे इंसान की तलाश थी जिसे मैं, जिससे मैं अपने मन की सारी बातें कर सकूं, और उसके बाद मुझे तुम मिल गए।
मुझे तुमसे बहुत प्यार हो गया। तुम्हारी बातों से मुझे ऐसा लगता था कि तुम्हें भी मुझसे प्यार है। तुम भी मुझसे मिलना चाहते हो। समय के साथ साथ मुझे ऐसा एहसास हुआ कि अपना धर्म बदलकर मैंने ठीक नहीं किया। ना जाने क्यों मुझे ऐसा लगता था कि मेरा ईश्वर ही मेरी मदद कर रहा है। वो भगवान आज भी मेरे दिल में थे। ईसाई बनने के दौरान मैंने कुछ क्रिश्चियन लोगों के मुँह से भगवान के लिए कुछ खराब बातें सुनी, जो मुझे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुई। उस पल को मुझे एहसास हुआ कि वो ईश्वर ही मेरे दिल में आज भी बसते हैं। मैंने अपना धर्म बदलकर बिल्कुल भी ठीक नहीं किया था। मुझे उस बात का आज भी पछतावा है। कुछ समय बाद मैंने अपना धर्म बदल लिया और मैं फिर से अपने पुराने धर्म में चली गई। तुमसे बात करने के दौरान मुझे ऐसा लगा कि तुम भी उस भगवान से रूठ कर ही इस तरीके के कामों में गए हो। ना जाने क्यों मेरे मन में आया कि जिस तरीके से मैं उस ईश्वर की भक्ति में वापस आई हूँ, मैं तुम्हें भी ले आऊँ, ताकि तुम अपने खराब काम छोड़ दो। बस इसी वजह से उस रात में जानबूझकर तुम्हारी गाड़ी के सामने आई थी। मैं अच्छे से जानती थी कि तुम मुझे अपने साथ ज़रूर लेकर जाओगे। हमारी बातों के दौरान तो तुमने मुझे बताया ही था कि तुम्हारे पास एक जुर्म वाली डायरी है, जिसमें तुमने अपने सारे जुर्म लिखे हुए हैं। बस यही एक वजह थी कि मैंने उस डायरी को भी जला दिया। तुम्हारे सारे पाप का लेखा जोखा मैंने मिटा दिया है। भगवान के पास तो आज भी लिखा है, जिसका फल तुम्हें भुगतना ही पड़ेगा। लेकिन समय रहते अपनी अच्छाई की तरफ़ वापस लौट चलो। उसकी इस तरीके की बातें सुनकर मेरा मन भर आया। मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से रो रहा था। आज फिर मुझे अपने मम्मी पापा की बहुत याद आ रही थी। अपने उस प्यार की याद आ रही थी। अपना वो पुराना समय याद आ रहा था, जब मैं एक बहुत अच्छा भला इंसान था। मैं क्यों ऐसा हो गया था? मैं यही सोच रहा था कि इतने पाप करने के बाद भी क्या ये मुमकिन है कि मैं भगवान की तरफ़ वापस लौटूं? क्या भगवान मुझे अपनाएँगे? किस मुँह से जाऊँगा मैं उनके सामने? मैंने उस लड़की से कहा कि तुम तो इतनी अच्छी हो कि तुमने मुझे सही रास्ता दिखाया और मैंने कल रात तुम्हारे साथ क्या किया? मुझे बेहद शर्मिंदगी है इस बात की। वो कहने लगी कि तुम परेशान मत हो, कल रात हमारे बीच में कुछ भी नहीं हुआ। मैं हैरान रह गया। मैंने कहा, ऐसे कैसे हो सकता है? मुझे बहुत अच्छे से याद है कि मैंने तुम्हें पकड़ा था। वो कहने लगी कि मुझ पर यकीन करो, हमारे बीच कुछ नहीं हुआ। कल रात को मैंने तुम्हें जो जूस दिया था, उसमें मैंने नींद की दवाई दे दी थी, जिसको पीते ही तुम बेहोश हो गए। जिस समय तुमने मुझे पकड़ा, उसके कुछ ही सेकंड बाद तुम बेहोश हो गए थे। हम दोनों के बीच कुछ भी नहीं हुआ, कोई रिश्ता नहीं बना। तुमसे सिर्फ़ इतना चाहती हूँ कि तुम अपने सारे गलत काम छोड़ दो, ईमानदारी का रास्ता अपना लो और भगवान पर भरोसा रखो। आज से सभी अच्छे काम करो, अपने पापों का प्रायश्चित करो। भगवान तुम्हें ज़रूर माफ़ करेंगे। किसी इंसान के सामने झुको मत, झुको पर ईश्वर के सामने। उनके सामने तो हमेशा झुकना ही चाहिए। आज इस लड़की ने मुझे हकीकत का आईना दिखा दिया था। उसने मुझे मेरे भगवान से एक बार फिर मिला दिया था। शायद उसी भगवान ने इस लड़की को मेरे लिए यहाँ पर भेजा था।
मैंने उस लड़की का बहुत धन्यवाद किया और भगवान की भक्ति में वापस मुड़ गया। कुछ समय तक हम साथ रहे और उसके बाद हम दोनों ने शादी कर ली। आज वो मेरी पत्नी है। उसके बच्चे को भी मैंने अपना लिया। आज हम दोनों एक खुशहाल जिंदगी गुजार रहे हैं। बहुत लंबा समय लगा मुझे इस जिंदगी में वापस आने में। मेरे प्यार को भगवान ने छीन जरूर लिया था, लेकिन मुझे एक उससे भी अच्छी जीवन साथी उन्होंने दे दी, जो हर कदम मेरा साथ देती है। वही मुझे इस रास्ते पर भी लेकर आई है। मुझे किसी भी तरीके की परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता। कभी अच्छा तो कभी बुरा वक्त तो चलता ही रहता है, लेकिन आज मेरे पास एक ऐसी हमसफर है जो मेरा साथ कभी नहीं छोड़ती, जो कभी मुझे सही रास्ते से भटकने ही नहीं देती। आज मैं जो कुछ भी हूं सिर्फ इसी की वजह से हूं। आज मैं फिर भगवान की आस्था करने लगा था, उनके आगे झुकने लगा था। हम सभी जानते हैं कि हमारे जीवन में कई बार ऐसा समय आता है जब हम बहुत कमजोर पड़ जाते हैं। भगवान से बहुत प्रार्थना करते हैं कि वो हमारी प्रार्थना को स्वीकार करें, लेकिन ईश्वर हमारी प्रार्थना स्वीकार नहीं करते। पर यही वो समय है जब आपको भगवान में अपनी आस्था नहीं खोनी चाहिए। भगवान हमेशा जो कुछ भी करते हैं सिर्फ हमारे लिए ही करते हैं, हमारी भलाई के लिए करते हैं। मेरी तरह कभी भी ऐसे तैश में आकर भगवान से मुंह मत मोड़ना। आप लोग हमेशा अच्छाई और सच्चाई के रास्ते पर ही चलना। I hope ये कहानी आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने प्यारे से कमेंट नीचे ड्रॉप कर दीजिए। मिलूंगी आपसे नई कहानी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।